हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अजिंक्य और आप देख रहे हैं 1WeekReviewer।
हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अजिंक्य और आप देख रहे हैं 1WeekReviewer। तो अभी ये जो वीडियो बना है वो डेडिकेटेडली मैंने parents और जो बच्चे अभी जो online study कर रहे हैं उनके लिए बनाया है। मोस्टली अभी जो जुलाई महीने सबके स्कूल्स तो चालू हो गए, लेकिन कोरोना वायरस के वजह से सारे बच्चों को ऑनलाइन ही स्टडी करना पड़ रहा है, मतलब घर में रह के आपको पढ़ाई करने पड़, पड़ रही है। तो इस चीज़ में कैसे हो रहा है कि parents बहुत कोशिश कर रहे हैं कि हम अपने बच्चों के लिए exactly कैसे डिवाइसेस लाए, कौन सा MOBILE लाए या TABLET ले या कौन सा LAPTOP ले जिससे कि वो ऑनलाइन स्टडीज़ कर पाए। तो ये वीडियो मैंने स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली उनके लिए, उनको डेडिकेट करने के लिए बनाया है कि उनको बहुत सारा कन्फ्यूजन होता है कि exactly मेरे बच्चों के लिए, अ, मैं कौन सा एक अच्छा device लूँ जिससे उसका online study बहुत अच्छे से हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि, अ, parents को कौन से चीज़ों के बारे में ध्यान रखना है या कौन सी चीज़ें सोचनी है, अ, अपने बच्चों के online study के, अ, दौरान। तो सबसे पहली चीज़ उनको सोचनी है कि आपका बच्चों, आपके बच्चों जो अभी ऑनलाइन पढ़ाई करने वाला है तो उसको exactly कौन से कौन से सब्जेक्ट्स इस साल है। अ, म-, मतलब कैसा होगा, अगर आपको पता होगा कि exactly कौन से कौन से सब्जेक्ट्स है तो उसके हिसाब से भी आप डिसाइड कर पाएंगे exactly उसको क्या चाहिए। और आगे बढ़ते हैं, दूसरी चीज़ मैं ये बताना चाहूँगा कि सबसे पहले आप स्कूल्स को कांटेक्ट कीजिए कि, अ, आपके स्कूल्स में अभी जो online study होने वाले हैं exactly उनका, अ, वे ऑफ स्टडी कैसा होने वाला है, वो कैसे बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने वाले हैं, या वो एक व्हाट्सएप ग्रुप टीचर्स का होगा वहाँ पे वीडियोस डालेंगे, या फिर एक कोई आपको मेल आईडी क्रिएट करना पड़ेगा वहाँ पे टीचर्स लोग अपने वीडियोस, पीपीटी, पीडीएफ वहाँ पे, अ, बच्चों को मेल द्वारा, अ, आगे ऑनलाइन पढ़ाएंगे, या फिर उनका पढ़ाने का प्रोसेस exactly कैसा होने वाला है। आप कोई भी device या कोई भी गैजेट खरीदने से पहले parents आप पहले स्कूल से बात कीजिए कि exactly वो अभी बच्चों को इस लॉकडाउन के दौरान ऑनलाइन कैसे पढ़ाने वाले हैं। उसके ऊपर डिपेंड होगा कि आप exactly क्या लेने वाले हैं और आपके बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई कैसे होगी। आगे बढ़ते हैं। अगर आपका बच्चा फर्स्ट टू फिफ्थ के बीच में है तो मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप MOBILE ही परचेज़ कीजिए, क्योंकि फर्स्ट टू फिफ्थ में ऐसा कोई सब्जेक्ट ज़्यादा होने वाले हैं नहीं जहाँ पे आपको LAPTOP की ज़रूरत पड़े या फिर TABLET की ज़रूरत पड़े। सिंपल एक नॉर्मल से भी आप अगर आप सात आठ हज़ार का भी MOBILE लेते हैं अच्छा सा, अ, दस हज़ार तक का, फिर भी आपका online studies हो जाएगा। फिर भी आप एक बार स्कूल से भी डेफिनेटली बात कीजिए, क्योंकि फर्स्ट टू अगर फिफ्थ के बीच में आपका बच्चा होगा तो उसको मोस्टली ऑनलाइन टीचर्स, मतलब मेरे हिसाब से तो भी, अ, पीपीटीज़ देंगे, पीडीएफ देंगे, या फिर कोई व्हाट्सएप ग्रुप पे उनका, अ, वीडियोज़ आ जाएगा। तो मतलब एक MOBILE से भी आपके बच्चे का online study वहाँ पे हो जाएगा। अगर आपका बच्चा सिक्स टू टेंथ के बीच में है तो जैसे बच्चे फिफ्थ के आगे जाते हैं तो कंप्यूटर सब्जेक्ट वहाँ पे इंट्रोड्यूस हो जाता है। बहुत से स्कूल्स में फिफ्थ के पहले भी होता होगा, पर मोस्टली इंडियाज़ में हमारे यहाँ पे फिफ्थ के बाद में, अ, कंप्यूटर्स बच्चों को पढ़ाना शुरू कर देते हैं। तो यहाँ पे, अ, ज़रूरत पड़ सकती है, अगर आप, आपको अगर ज़रूरत पड़ेगी LAPTOP लेने के लिए आपके बच्चों के लिए, तो यहाँ पे ज़रूरत पड़ सकती है। फिर भी मैं आपको यही सलाह दूंगा कि सबसे पहले आप स्कूल्स को ही कांटेक्ट कीजिए कि हम हमारे बच्चों के लिए exactly क्या परचेज़ करें जहाँ से उसका online study हो पाएगा।
मेरे हिसाब से अगर आप अभी फिफ्थ फिफ्थ में अगर आपका बच्चा है, फिफ्थ टू टेंथ के बीच में, तो अगर आपको LapTOP ही लेना है तो सबसे पहले रिसर्च कीजिए कि आपके बच्चों के लिए एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट्स क्या है। अगर स्कूल बोलती है कि हाँ हमको online study करने के लिए आपको बेटे को LapTOP लेना ही पड़ेगा, तो आप उनसे ही पूछिए कि exactly हमें कैसा LapTOP लेना है। क्योंकि आ, कैसा होगा कि बहुत सारे स्कूल्स बस मेल करेंगे या फिर कुछ अलग चीज़ें करेंगे। हाँ, अगर अगर उनको कोई सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है या फिर उनको कोई प्रोजेक्ट बनाना है, सपोज विजुअल बेसिक है या फिर कोई भी, अगर एट नाइन का बच्चा है, अगर उसको कंप्यूटर कंप्यूटर है, अगर उसको आ, कोई अलग से प्रोजेक्ट बनाना है कंप्यूटर में किसी सॉफ्टवेयर के मदद से, तो आप उनको पूछिए कि exactly आपको स्कूल्स को क्या ज़रूरत पड़ेगी कि कैसा LapTOP लेना है, उसके कॉन्फ़िगरेशन क्या होंगे। क्योंकि स्कूल्स के जो टीचर्स है वो बेसिक आपको बता पाएंगे कि हाँ हमारा ये सब्जेक्ट है, उसको ये सॉफ्टवेयर लगने वाले हैं, ये उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है, आप इस तरह का LapTOP ले लीजिए। आप डायरेक्टली खुद से कोई डिसीजन मत लीजिए, क्योंकि अगर क्योंकि ये कैसा हो रहा है, ये फर्स्ट टाइम हो रहा है हमारे इंडिया में कि इतने बड़े स्केल के ऊपर बच्चे ऑनलाइन पढ़ने वाले हैं। तो इसके वजह से कैसा होता है, बहुत सारे मार्केट में लोग इसका गैर फ़ायदा भी उठाते हैं कि नहीं आप ये LapTOP ले लीजिए, अगर आपके बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई करना है, ये LapTOP में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसा आप डायरेक्टली मार्केट में मत जाइए, डायरेक्टली कोई भी चीज़ मत खरीदिए। आप टीचर से कंसर्न कीजिए, किसी एक्सपर्ट से कंसर्न कीजिए, उसके बाद ही आप अपने पैसे इन्वेस्ट कीजिए। और मेरे हिसाब से अगर आपको फिफ्थ टू टेंथ के बीच में अगर आपको बच्चा है, तो अगर आप बेसिक भी LapTOP लेते हैं, डेल का हो, एचपी का हो, लिनोवो का, अगर आप बेसिक LapTOP भी लेते हैं तो भी चल जाएगा, कोई हाई एंड LapTOP की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मैं एंड में आपको बताऊंगा कि आपको exactly LapTOP लेते हुए कौन से कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो आगे बढ़ते हैं। अगर आपका बच्चा टेंथ के आगे हो, मतलब इलेवन ट्वेल्थ में हो या फिर उसके भी आगे हो, हाँ तो यहाँ पे एक चीज़ हो सकती है कि यहाँ पे LapTOP का कॉन्फ़िगरेशन धीरे धीरे बढ़ते जाएगा, क्योंकि जैसे जैसे उनकी रिक्वायरमेंट बढ़ते जाएंगे उनके सब्जेक्ट्स की, कोई प्रोजेक्ट होगा या फिर और कोई चीज़ें हो गई, जैसे डेटाबेस होता है बैक एंड में चलते रहता है, वो सीखना है उनको, या फिर कोई अलग अलग कंप्यूटर के सब्जेक्ट्स हो गए, तो ये सीखने के लिए हाँ यहाँ पे डेफिनेटली आपको LapTOP के थोड़े थोड़े अपग्रेडेशन की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन इतना भी कोई बड़ा अपग्रेडेशन की ज़रूरत फ़िलहाल तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा लेने के लिए, क्योंकि LapTOP भी बहुत कॉस्टली होते हैं। अगर आप बेसिक LapTOP भी खरीदने जाएंगे तो भी आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अराउंड एक अच्छा सा डेल का LapTOP मिल जाएगा, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी थ्री के अराउंड। तो मतलब जैसे जैसे आप पैसे इन्वेस्ट करते जाएंगे वैसे वैसे LapTOP भी आप महंगा परचेस कर सकते हैं। लेकिन इस कोरोना वायरस और इस क्रिटिकल सिचुएशन में मैं यही सजेस्ट करूँगा कि आप बेसिक LapTOP से करंट आपके बच्चों को दीजिए। हाँ, अगर आप LapTOP भी लेते तो उनसे पूछिए स्कूल से या फिर कॉलेज से कि ये LapTOP के कॉन्फ़िगरेशन उनको मैच हो जाएंगे या फिर उस इससे उनका पढ़ाई हो पाएगा। आगे बात करते हैं, अगर आपका बेटा बहुत ही छोटा है तो मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि आप बहुत सारे एजुकेशनल ऐप्स भी अपने MOBILE में डाउनलोड करके बच्चों को पढ़ा सकते हैं, जैसे कि बायजूस हो गया, वेदांतो हो गया, बहुत अच्छा ऐप है ये, मैंने खुद ने भी उसको यूज़ किया है, उसका यूआई बहुत अच्छा है, बहुत ईजीली बच्चों को वो पढ़ा रहे हैं वहाँ पे तो अब इनसे भी आप अपने छोटे बच्चों को पढ़ा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और मैं एक बच्चों से भी यही चीज़ कहना चाहूँगा कि आप अपने parents को कोई फोर्स मत कीजिए यहाँ भाई मुझे ऑनलाइन पढ़ाई करनी है, मुझे एक हाई एंड LapTop ही चाहिए। आप अपने parents को फोर्स मत कीजिए। आप ये ध्यान रखिए कि इस करंट सिचुएशन में एक तो बहुत लोगों के जॉब्स भी जा रहे हैं, बहुत पैसों की भी दिक्कत हर जगह पे हो रही है। तो आप प्लीज़ अपने parents को कोई फोर्स मत कीजिए कि मुझे हाई एंड ही LapTop चाहिए, मुझे गेमिंग ही LapTop चाहिए। करंटली आप ये सोचिए कि आपकी पढ़ाई कैसे हो पाएंगी, आप आगे कैसे बढ़ पाओगे। करंटली ये सोचिए, ना कि parents के ऊपर दबाव डालिए या फिर parents भी कोई ये मत सोचे कि नहीं नहीं भाई मेरे बच्चों को मुझे पढ़ाना है तो मुझे एक सत्तर हज़ार या पचहत्तर हज़ार का ही LapTop लेना पड़ेगा जिसमें एक हाई कॉन्फ़िगरेशन होगा। आप इतना भी आगे के बारे में मत सोचिए। करंटली आप देखिए कि आपके पास पैसे कितने हैं, आप क्या कर सकते हैं उस पैसों से। एक अच्छे से बेसिक से LapTop से भी आपका बच्चा पढ़ सकता है। आप ये इसके बारे में डेफिनेटली मैं श्योर हूँ एक बेसिक LapTop से भी, भी आपके बच्चे पढ़ पाएंगे। हाँ, अगर आपके बच्चे इंजीनियरिंग में है, डिप्लोमा कर रहे हैं तो बात अलग है, अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन बढ़ जाएंगे। लेकिन आपका बच्चा अगर जूनियर कॉलेज में, स्कूल्स में, तो कोई ज़रूरत नहीं है एक हैंड LapTop को खरीदने की। अब मैं आपको की थिंग्स बताऊंगा, अगर आप कोई LapTop बाय करने जा रहे हो तो exactly उसमें कौन सी कौन सी चीज़ें आपको देखनी है एक अच्छे LapTop बाय करते हो। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये देखनी है कि उस LapTop में जेन्युइन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है या नहीं। अ, मैं हालांकि अभी मेरा एक्सपीरियंस आपको शेयर करता हूँ। रिसेंटली मेरे ही LapTop के टाइम पर कुछ थोड़ा प्रॉब्लम होने की वजह से मैं ही सर्विस सेंटर गया था, तो एक कपल आए थे अपने बेटी के LapTop खरीदने के लिए। तो उन, उनको LapTop उन्होंने बेचा था सेवेंटी वन थाउजेंड को बेच रहे थे, वो एच पी का ही LapTop था, लेकिन उसमें जेन्युइन ऑफिस नहीं था। तो क्या मतलब यूज़ क्या है अगर आप सेवेंटी वन थाउजेंड का LapTop किसी कस्टमर को दे रहे हैं और उसमें जेन्युइन ऑफिस ही नहीं है तो उस LapTop का क्या यूज़ है? मतलब हम पायरेटेड ऑफिस लेके काम करेंगे? तो इसके बारे में आप ज़रूर पूछिए। अगर आप, मैं तो ये कहूँगा ऑफलाइन स्टोर से ही आप करंटली परचेस कीजिए। अगर फर्स्ट टाइम आप अपने बच्चों के LapTop खरीद रहे हो तो ऑनलाइन से ज़्यादा मैं आपको ये कहूँगा ऑफलाइन जाइए। ऑफलाइन आपको अलग अलग स्टोर्स में बहुत सारे डिस्काउंट, बहुत सारे ऑफर्स मिल जाएंगे। आप ऑफलाइन ही जाकर LapTop खरीदिए। और LapTop खरीदते वक्त मैं आपको ये सलाह दूँगा कि सबसे पहले आप इंटरनेट पे भी सर्च कीजिए कि exactly आपको LapTop कौन सा चाहिए, कैसा चाहिए, उसके बारे में बैकग्राउंड पढ़ लीजिए। डायरेक्टली आप किसी स्टोर में या मॉल में, मॉल तो फिलहाल बंद ही है, स्टोर में आप मत जाइए LapTop खरीदने के लिए, क्योंकि वहाँ पर ढेर सारे LapTop होंगे, आप confuse हो जाओगे। और सेलर्स भी कैसे करेंगे, एक हाई एंड LapTop ही आपको बेचने की कोशिश करेंगे। तो आप ऐसा मत कीजिए। सबसे पहली चीज़ आप, आपको उनको यही पूछनी है कि इसमें मुझे जेन्युइन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस चाहिए ही चाहिए। उसके बाद में अगली चीज़, अभी आपने ये पूछ लिया तो मुझे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस चाहिए, उसके बाद आपको ये कंफर्म करना है अगर आप LapTop ले रहे हो तो उसमें एंटीवायरस भी आप उनसे डाउनलोड करवा, इंस्टॉल करवा के ले लीजिए, क्योंकि अगर आपका बेटा ऑनलाइन पढ़ रहा है मतलब उसका इंटरनेट के साथ वहाँ पर इंटरेक्शन हो जाएगा। बहुत बार हो सकता है कि कोई वायरस आ जाए, कोई इन्फेक्शन हो जाए, LapTop आपका प्रॉब्लम में आ सकता है, तो एंटीवायरस भी उसमें डाउनलोड करके ले लीजिए आप। अगली चीज़ हम आपको ये वहाँ पे देखनी है कि जो भी हमारे LapTop का रैम होता है, मतलब जिससे आपकी स्पीड LapTop की डिपेंड होती है, आठ जी बी हो गया, चार जी बी हो गया, तो आप उनसे ये पूछ लीजिए उस सेलर से कि इसमें आप रैम बढ़ा सकते हैं या नहीं। उसमें रैम का स्लॉट होता है, यहाँ से भी आप रैम बढ़ा सकते हो। अगर आप करंटली, अगर आपके पास पैसे बहुत कम हो, आप चार चार जी बी रैम वाला LapTOP ले रहे हैं, तो आप उस सेलर से पूछ लीजिए क्या वहाँ उसमें मुझे इसमें रैम बढ़ाने का स्लॉट इसमें मिल रहा है या नहीं। तो आप डेफिनेटली आगे जाके जैसे ही आपको आपके पास पैसे हो गए तो आप आराम से आठ जी बी तक उस LapTOP को आप उसका रैम बढ़ा सकते हो। अगली चीज़, तो अगली चीज़ अभी एस एस डी, मतलब जिससे हमारा रीड राइट स्पीड बहुत ही अच्छा होता है, LapTOP का बूटिंग बहुत फास्ट होता है। तो आप ये भी उनके पूछ सकते हैं कि अभी हम जो LapTOP ले रहे हैं उसमें एस एस डी कार्ड का स्लॉट अवेलेबल है या नहीं। अगर फिलहाल आपके LapTOP में एस एस डी कार्ड है तो बहुत ही अच्छी बात है, और मोस्टली हाई एंड LapTOP में होते हैं वो एस एस डी। तो अगर आप एस एस डी नहीं भी ले रहे लेकिन इस LapTOP में S S D card slot available है या नहीं, वो भी आप अपने सेलर से पूछ लीजिए जहाँ से आप LapTOP परचेस कर रहे हो। अगली चीज़, ये भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप LapTOP खरीदते वक्त देखिए कि आपके LapTOP को यू एस बी पोर्ट्स कितने हैं, मतलब जो भी आप पेन ड्राइव लगा रहे हैं उसमें उसको पोर्ट्स कितने हैं वो भी देख लीजिए। कभी कभी एक दो ही पोर्ट्स होते हैं, बाकी जगह पोर्ट्स होते नहीं है, H D M I ports होता नहीं है, आप वो भी देख लीजिए। अगर आपका LapTOP ज़रूरत पड़ने पर आपको प्रोजेक्टर्स पे प्रोजेक्टर पे लगाना पड़े, अगर आप कोई टीचर हो और आपको LapTOP और प्रोजेक्टर दोनों लगाने हैं, तो आप ये भी देख लीजिए कि आप वहाँ पे H D M I cable है या नहीं। बहुत बार क्या होता है, हम LapTOP ब्लाइंडली परचेस कर लेते हैं, हाँ दिखने में अच्छा है, अच्छा चल रहा है, वो भी हमको दिखाते हैं, देखिए यहाँ पे गेमिंग अच्छा है, ग्राफिक्स अच्छा है, लेकिन आप उसके पोर्ट्स के बारे में सोचिए ये वहाँ पे अगर आप टीचर हो या फिर आपको कोई प्रोजेक्टर का यूज़ होने वाला है उस LapTOP के साथ में, तो आप ये भी ध्यान दीजिए कि वहाँ पे H D M I cable उसको लगाने वाला स्लॉट है या नहीं, हेडफोन जैक है या नहीं। बहुत बार कैसा होता है, अगर आपके जो स्कूल्स वाले वो ऑनलाइन कभी पेरेंट्स मीटिंग रखना चाहते हैं, अभी वो होगा, वैसे भी होने हो सकता है कि अभी लॉकडाउन के कारण पेरेंट्स वहाँ स्कूल में जा नहीं पाएंगे, तो जूम ऐप हो गया या फिर किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू अगर स्कूल्स पेरेंट्स से कांटेक्ट करना चाहेंगे तो डेफिनेटली वो आपको कुछ ऐसा डाउनलोड करने को कहेंगे, तो वो आप डेफिनेटली चेक कीजिए कि आप आपके LapTOP को हेडफोन जैक है या नहीं, वो भी आप चेक कर लीजिए। अगली चीज़ मैं पेरेंट्स को यह कहना चाहूँगा, जैसे आप LapTOP परचेस करते हो तो ये भी देखिए कि वहाँ पे सर्विस सेंटर है या नहीं। या मोस्टली ऐसा होता है कि जहाँ से हम LapTOP लेते हैं वो लोग ही सर्विस प्रोवाइड करते हैं, लेकिन फिर, फिर भी आप देख लीजिए, अगर आप किसी एच पी हाउस से ले रहे हो या फिर किसी शोरूम से ले रहे हो या फिर ऑर्डिनरी शॉप से ले रहे हो LapTOP, तो ये भी देख लीजिए कि सर्विसिंग का क्या, LapTOP तो आपने ले लिया लेकिन उसके बाद उसके सर्विसिंग का क्या, वो भी आप देख लीजिए। अभी आप बच्चों अपने बच्चों को ही LapTOP ले रहे हो तो देखिए बच्चों कैसे होते हैं, बहुत शरारती होते हैं, तो LapTOP खरीदते वक्त ये भी देख लीजिए कि आपका LapTOP कितना टफ है। मतलब अगर गलती से आपके बच्चों को हाथ मतलब कुछ गिर गया उसके ऊपर, या फिर गलती से हाथ से थोड़ा बहुत या फिर फिसल विसल गया, तो LapTOP कितना ड्यूरेबल है वो भी देख लीजिए। मैं तो आपको डेफिनेटली ये सजेस्ट करूँगा कि आप डेल के LapTOP ले लीजिए, क्योंकि डेल के LapTOP बहुत रफ एंड टफ होते हैं और बहुत अच्छे खासे ड्यूरेबल भी होते हैं। मतलब मामूली सा भी अगर कुछ हो जाता है LapTOP को तो इतना कुछ हार्म होता नहीं है।
LapTop के स्टाइल, LapTop के डिज़ाइन के ऊपर आप बिल्कुल मत जाइए कि कितना स्लीक है। जितना आपका LapTop पतला होगा उतना गिरने के बाद उसके ख़राब होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं, उसका स्क्रीन डैमेज भी बहुत बढ़ने का चांस होता है। जितना आपका LapTop मोटा होगा, जितना अच्छा ड्यूरेबल होगा, वो आपको बहुत प्रोटेक्शन देगा। और मोस्टली बच्चे यूज़ करने वाले हैं तो मैं यही parents को सजेस्ट करूँगा कि आप अपने LapTop जो ले रहे हैं बच्चों के लिए वो अच्छे खासे ड्यूरेबल ही लो। अगली चीज़ मैं parents से ये कहना चाहूँगा कि आप ये भी देख लीजिए कि आज हालांकि बच्चा अगर LapTop लेने वाला है तो डेफिनेटली पढ़ाई होने के बाद में उसमें गेम्स भी खेलेंगे, तो ये भी देख लीजिए उसमें ग्राफिक कार्ड्स है या नहीं, ग्राफिक कार्ड स्लॉट अवेलेबल है या नहीं, वो भी एक चीज़ आप चेक कर लीजिए। अगली चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि जब भी आप LapTop लो अपने बच्चों के लिए तो उसके साथ एक यूएसबी माउस भी लो, क्योंकि कैसा होता है LapTop का जो माउस पैड होता है वो बहुत ही डेलिकेट होता है। अगर आपके बच्चे फर्स्ट टाइम LapTop यूज़ करने वाले हैं तो उनको इतना जल्दी वो हैंडल होगा नहीं, और अगर कंटिन्यू उनको LapTop पे पढ़ाई करनी है ज़्यादा ज़्यादा टाइम के लिए तो उनके उंगलियां भी दर्द कर सकती है, क्योंकि जो माउस पैड होता है वो थोड़ा सा हार्ड पड़ता है। इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप LapTop के साथ एक यूएसबी माउस भी परचेस कर लीजिए। और अगली चीज़ ये आपको उस सर्विस सेंटर वाले से पूछनी है कि जो आप LapTop खरीद रहे हो उसका वारंटी कितना है, एक साल, दो साल, तीन साल। अगर आपकी LapTop की वारंटी एक साल है तो आप ये भी उनसे पूछ लीजिए कि आप एक साल के बाद हम उसकी वारंटी एक्सटेंड कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि जैसे एचपी का LapTop है इसमें इसमें भी उन्होंने ये फीचर प्रोवाइड किया था कि जैसे आपकी वारंटी ख़त्म हो जाएगी आप उसका वारंटी एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ये भी एक आप चीज़ उनसे पूछ लीजिए सेलर से। और एक लास्ट चीज़ मैं parents से ये कहना चाहूँगा कि जो भी आप बच्चों को पढ़ा रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा उनका समय लैपटॉप्स और MOBILE पे ना बीते, ये आप कोशिश कीजिए कि एक बार उनकी LapTop और इससे पढ़ाई हो गई तो उसके बाद में उनको घर में खेलने दीजिए, क्योंकि एक बार उनको LapTop पर इसकी आदत पड़ गई तो उनकी आंखें भी ख़राब हो सकती है, बार बार वो गेम खेलने की भी कोशिश करेंगे उसके ऊपर, तो वो भी एक चीज़ का आप ध्यान रखिए। और अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो मैं ये कहूँगा कि जैसे मैंने आपको ऐप्स के बारे में बताया था, बायजूस है, वेदांतु है, लेकिन अब रीजनल ऐप्स भी होते हैं, बंगाली हो गया, मराठी हो गया, हिंदी हो गया, इनके भी एजुकेशन ऐप्स रीजनल भी आपको प्ले स्टोर पर मिल जाते हैं। तो ना कि बस आप इंग्लिश ऐप्स से उनको पढ़ाए, तो रीजनल ऐप्स से भी पढ़ाए। मतलब कैसा होगा कि जो भी आपकी मदर टंग होंगी उसमें भी बच्चा पढ़ पाएगा और इंग्लिश में भी बच्चा पढ़ पाएगा, मतलब दोनों लैंग्वेजेस को उसको नॉलेज मिल जाएगा। अब मैं आपको कुछ ऐसे लैपटॉप्स के बारे में बताऊंगा, उनके नाम बताऊंगा जो लो प्राइस में भी आपको मिल जाएंगे। जैसे डेल की इंस्पिरॉन सीरीज़ हो गई, वो आपको लो प्राइस में मिल जाएंगी। उसके बाद में आसूस के LapTop है, वो आपको भी लो प्राइस में मिल जाएंगे। लिनोवो आइडिया पैड के जो LapTop है वो भी आपको लो प्राइस में मिल जाएंगे। मतलब ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है कि आपको बहुत ही हाई एंड के लैपटॉप्स खरीदने हैं, इन लो प्राइस के लैपटॉप्स में भी आपके बच्चे ढेर सारे काम कर पाएंगे ऑनलाइन ईजिली। और जाते जाते मैं एक और एक चीज़ parents से ये कहना चाहूँगा कि हाँ, अभी जो ये corona की वजह से जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं तो इसकी वजह से ऐसा ना हो जाए कि, कि बच्चों का मन बाद में ऐसा हो जाए कि बस हमको MOBILE से ही पढ़ना है या फिर LapTop से ही पढ़ना है और बुक्स को हाथ ना लगाए। तो बीच बीच में वीकेंड्स पे उनको स्टोरी बुक्स अगर आपके घर में हो तो उनसे भी पढ़ाइए, अगर कोई भी एजुकेशनल बुक्स हो तो उनसे भी पढ़ाइए। मतलब कैसा होगा, उनका बुक्स के ऊपर से भी ध्यान इतना हटेगा नहीं।
क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं, एक बार उनको आदत लगी किसी चीज़ की तो बाद में निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो, तो आपको आपको ये आ, कोशिश करनी है कि laptop हो गया, MOBILE हो गया, उसके बाद में आपको जो घर पे जो बुक्स हो गए उससे भी आप बच्चों को पढ़ाइए। तो बस आज के लिए इतना ही। मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे exciting videos लेते आ लेते आऊँगा। तब तक के लिए keep smiling, take care, watch YouTube and जय हिंद।